खबर यूपी के जनपताय उध्या से हैं जहां ग्रामीड अंचलों में राम लीला में अभिनेक करने वाले कलाकार गाओं की ही हैं जो राम और रावड का रोल करके चर्चा का विशेर बने हैं बिगापुर में कोचा बाजार में धमसामा की स्थान पर होने वाली परंपरा गत राम लीला इन दिनों चपजाओं में हैं गाओं के नव्युकोद्वारा आयुजित होने वाली ये राम लीला गाओं में पनप्रहिसांस्प्रतिक धरोहर की मिसाल बन रही है राम नीला के जरिये जहां ग्रामीर अंचलों के रहने वाली उवक अपनी कला का लोहा मनवा रहे हैं वही धर्म के प्रति अपनी समझ का भी परचे दे रहे हैं वैसे तो धमसामा के स्थान पर राम नीला का मंचन गत पांच बरसों से हो रहा है मगर इसके कलाकारों की मंचन सेली मजे हुए कलाकारों जैसी दिखाई पड़ रही है राम नीला समित के सयोजक विकास कुमार यादव वैसे तो पेसे से प्राक्रितिक चिकित सक है मगर गाउं में छुपी हुई प्रतिभाओं को निखार कर राम नीला का मंचन करते हुए वैसे प्रसनिचित मुद्रा में दिखाई पड़ते हैं उनका दावा है कि नौ दिनों में जहां एक और लोग मा की भक्ती में लिन रहते हैं वहीं दूसरी ओर आयोध्या की पावन धर्ति पर राम नीला के जर्ये लोगों में उनकी सांस्कृतिक विरासत की जानकारी का प्रचार प्रसार करके उन्हें गौरप का अनुभाव प्राप्त हो रहा है राम नीला मंचन के संचालन का कारे देख रहे लाल यादव नि बताया की राम नीला मंचन के दोरान कलाकारों की सहियं सैली तथा जनता की भारी भीड और उसका अनुशासन लगातार प्रबंद समीति को अग्रसर होने की उर्जा प्रदान कर रही है लेला समीत वच्छा वाजा धमसामा डणवा यह हमारे डणवा गरामसभा के धमसामा के और आसपास के जो चित्रियों गरामसभाएं हैं वहाँ के सभी धार में प्रबित्ति हमारे साथ हैं सब लोगों ने मिल करके दिगत पांच बरसों से यह रामडिला सुरू किया है और मित्रों हमारे इस रामदिला का लच्छे है कि भगवान राम के जो उनके कृत्य थे और माता की जो दैविक सक्तियां हैं उनका व्रेडन करना और उनके द्वारा अन्भूत करके गवों में घरों में नई जागृति पदा करना एक आस्था का भाव जगाना भगवान राम के चरित्र का वरेडन करने के लिए कारी सरूप लिए अपना नाप जी मैं डॉक्तर आरेनी आदो प्राक्रितिक चुकिस्ता हूं एक प्रेस्ट चुकिस्ता हमारा यहां पर बगल्मी क्लिनिक है और हम लोग जो है एक साथ यहां पर मैं यहां डारेक्टर आईजी कर दो